आपका स्वागत है अभी हमारी चुनावी यात्रा जहानाबाद में है और आज हमारे साथ है बिहार के सिक्षा मंत्री क्रिस नंदन बर्मा सर निव्ज लांडरी में आपका स्वागत है सबसे पहले सवाल हम आप से ही जानेंगे कि आप पहले घोसी विधान सबाद से चुनाव लड़ते थे लेकिन इस बार आपने च्छित्र बदल दिया ऐसा क्यों हुआ यह तो पार्टी नितित्व का फैसला होता है और पार्टी नितित्व ने मुझे आदेश किया कि आपको ज खोसी विधान सबाद में आप पशेलो नाराज है ऐसा है क्या ऐसा कुछ बिल्कुल नहीं मैंने पांच वर्षों में गोसी में बहुत विकास का काम किया और हमारे सरकार की नितियां है जैसे हर घर बिजली यह तो सरकार की नितिया हमने इतना ही किया कि भाई यह इस गाउन को प्रत्मित्य के अधार पर हो जाए और करी परी सब गाउं हो जाए यह हमारी कोशिश रही बाकि तो हमारी सरकार की नितियां थी इसके अलावा जहां आफशक्ता थी नदियों में पूल के निर्मान का वो हमने पांच पूल बनवाए वहां और इससे जनता को बहुत लाव ह चल रहा है तो इस तरह से सडकों का जाल पिछ गया शरकारी नितियों कारण जो मानिये मुखमंती जी की यूजना है उसके कारण पूरे बिहार के सभी शेत्रों में बिजली आ गई सडक आ गया नल का पारी चल रहा है और सबसे बड़ी बात कि यह एंडिये के हुकुमत जो स्री नितिश कुमार और सुसिल कुमार मोदी जी के संजुक्त नितित्म में चलता है इसमें सबसे बड़ी उपलब्दी हम मानते हैं यह सानिविकास के कारण तो हुए ही जिनकी बात मने की लेकिन सबसे बड़ी चीज कि यहां आमन और चैन यह कायम हुआ है लोगों के मन से भै निकल गया और भै मुक्त हो करके अब रात में भी आदमी आ रहा है जा रहा है कहीं कोई डर नहीं लगता है शाम के बाद घर से निकलना बहुत मुश्किल था लोग भैवित थे तो यह सब कानून का राज मानिय मुखमंते जी के नतित्य में यह सब हुआ है और इससे ब गाउ में तृटा फोटा हुआ मकान खपरायल मकान ये दिखता था तो पता चलता था कि ये विद्देले है आज कहीं भी आप गाउं में चले जाए ये 22,000 भावन हम लोगों ने बनवाए गुलावी रंग का कोई बढ़िया भावन आपको नजर आ जाए तो आप जान जाए है कि ये विद्देले है चार लाख सिक्षकों के हम ने बैक वक्त बहाली की सारे सिक्षकों को हम लोगों ने स्कूल में पदास्थापित किया और अभी हाल कि हमारी उपलब दी है कि हमने हर पंचायत में प्लस टू तक के पढ़ाई की बवस्ता कर दी कि लड़कियों को खास करके पंचायत से बाहर नहीं जाना पड़े तो य जिसमें तीन लाख पद खा ली है ऐसा क्यों है इसे साल दोजर बीस है अभी फिलहाल हम लोग उने बहाली के परकिरिया शुरू की थी और वो करी परिव सब तयार है लगब एक लाख सिक्ष्वों की बहाली हम लोग करने जा रहे हैं कोट के कुछ आदेश के कारण वो रु जाले मिडल स्कूल से हाई स्कूल में जिसको तबदिल किया है वहां हमको सिक्षक देना है और ये बहुत जगह तो हम लोग काट छांट के उसको पूरा किया है लेकिन सिक्षकों के हमको जरूरत है हम लोग बहुत जल्द उसकी बहाली करने जाए आपने सही जगह पर ध्या को पदस्तापित किया जा रहा है बुलिंग नहीं है बहुत सारे बिलिंगे बन गई बहुत सारे बिलिंगे बननी है वो उसकी पर क्रिया चल रही है और हम समझते हैं कि अब नई सरकार जो मानिय张 मुख्मंत्री जी की नितिप ने वाली है नितिश कुमार जी की, उस सरकार में सारे जो छोटे हुए काम है वो निश्चित अब से पुरा हो जाएगा आप कह रहे हैं कि सिक्षकों की कमी आप इस सरकार कर रहे हैं कि बिहार में सिक्षकों की कमी है क्योंकि कल मैं लक्षमन पूर बात है मैं था जो आप ही के जिले के बगलम पढ़ता है वहाँ एक स्कूल है आटवीक तो जहां सिर्फ तीन टीचर है देखिए सुभाविक है हम लोगों ने सारे पंचायते में लगबग 304 पंचायत में इधर हाल में जो छोटे हुए थे उस सारे पंचायतों को हम लोगों ने उतकरमित किया है सुभाविक है कि सिर्फों की कमी होगी हला कि हम लोग उसको मैनिस कर रहे है और नई नियुकती भी हम लोग करने जा रहे है जो कोट के कारण रुका पड़ा है बहुत जल्द कोट का देश आएगा और वो बाहल ही शुरू जाएगा हर महीने हम पटना की सड़कों पर देखते है कि सिक्षक प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं जिनका एक्जाम निकला हुआ है लेकिन रोजगार नहीं मिल रहा देखिए और लाठी में चलती है सर उन पर अभी सिक्षकों का हरताल हुआ काफी लंबा चला और उनके बहुत सारी लंबित मांगें जो थी उसको हम लोगों ने पूरा कर दिया मांगें तो पैदा होते रहती हैं लेकिन हम लोगों ने कोशिश किया कि उनके जितनी भी वाजिब और जाइज मांगें है उसको हम लोगों ने पूरी किया जैसे उनको अनुकंपा का लाब नहीं था ट्रांसफर का लाब नहीं था ये सब भी किया और पंदर परतिशर्थ की बढ़हुतरी भी कर दे वेतन तो अब किसी को कोई शिकायत नहीं है सारे सिक्ष्यक हमारे खुश है आप कह रहे हैं कि निती लालू पर साथ आदाओ कि सासन से बार बार अपने सासन की तोलना कर रहे है लेकर एक चीज है जो नहीं बदला इस बिल्डिंग तो बनी है हम तमाम लोग ये बात जरूर कहेंगे कि पहले भी बिहार के जो इनिवर्सिटी है वहां से जो छातर पढ़ते थे उनको ग्रेजुएट होने में चार साल पान साल लग जाता था ये परंपर अब भी बनी हुई है क्यों बनी रही देखिए नई शिक्षान निती आई है कि नसरकार ने जो लाई है उसमें कुछ पराफधान किये गए है वो पुछी तरह भी लागू नहीं हुआ है नई शिक्षान निती की बात नहीं कर रहा है सर आपके यहां जो छप्रा इनिवर्सिटी हो गया मागज इनिवर्सिटी हो गया वहां से पांच साल शे साल लग जाता है सिब ग्रेजुएट होने में एक्जाम दो-दो साल पर होता है ऐसा क्यों है एक्जाम डिलेट था पहले लेकिन अब उसको अपडेट किया जा रहा है और अब वह ऐसे शिकायत बहुत जादा नहीं है कथपे कारणों से डिलेट की शिकायत थी लेकिन वो दूर हो रही है आप पता कर लीजे अभी भी मैं पिछले दिने की रिपोर्ट कर रहा था तो मैंने बिहार के लगभ़ पचास चातरों से बात किया था कैसे बिहार में सिक्सा बेवस्ता है तो सब ने कहा कि किसी का 5 साल, किसी का 4 साल एकाद इनिवर्सिटी छोड़के पतना इनिवर्सिटी उगरे छोड़के सब जग़े यहीं इस्तिति है नहीं यह आपकी रिपोर्टिंग आप बोल रहे है ने कि जो मुझे ख़वर है कि इसमें तेजी आई है और कहीं कहीं कुछ खास कारणों से अगर रुका हुआ भी है तो उसको शॉट आट किया जा रहा है और इसको हम लोग नियमित कर लेंगे अच्छा बिहार में पतना इनिवर्सिटी को केंडिया इनिवर्सिटी बनाने के मांग लंबे समय से चल रही है कई बार भारती जंदा पार्टी के नेताओं ने भी कहा कि हम केंद सरकार्च बात करेंगे नहीं मिलने जो पीछे क्या कारण है सर देखिए ये मांग तो बिहार के तमाम लोगों ने उठाया था हमारे मान्य मुखमंत्री जिनने भी परधान मंत्री के सवा में इस सवाल को उठाया था तो कुछ कमिया हैं जिसको पूरा करने की जरूरत है और उन कमियों को पूरा करके हम लोग फिर इसको क्लेम करेंगे कि पर्टन अन्वर्सिटी को सेंटर अन्वर्सिटी का दाज़ा मिल जाए परधान मंत्री का भी रूख पॉजिटिव था लेकिन पता नहीं किन कारणों से ये नहीं हो सका शायद कुछ कमी रह गई थी हम दों की तो उसको हम लोग पूरा करके हम लोग फिर दावा पिश करेंगी नितीज कुमान ने सर शुरुआते दोर में लड़कियों को सिक्षा बेहतर मिले साइकली हो जाना के सुरू के कुछ उसका पॉजिटिव इंपक्ट हुआ वो लड़कियों कुछ कर रही हैं अब गाओं में जाएए सबसे पहले बात तो बिहार की उपलब्दी हमारी ये है कि स्कूल से साड़े बारह परतिशाद बच्चे स्कूल से बाहर थे वो विद्दाले नहीं आ रहे थे और लड़कियों के साभागता तो बहुत कम थे बिहार में खासर के कई कारण थे खरीवी भी थी उनकी तो हम लोगों ने पुशा की योजना लागू किया हम लोगों ने चातविती योजना लागू किया हम लोगों ने मध्यान भोजन तोस पुकेंद्र की योजना है चल रही है और इसके साथ साथ यह आगे चरकर जो हम लोगों ने महसूस किया कि भई लड़कियों ने डिमाड भी किया तो हम लोगों ने साइकल योजना चलाई और इसका लावी यह हुआ कि साइकल चला करके जब ग़ौण से लड़किया निकलती हैं तो ग़ौण का प्रिद्रिश्य बदले गया और लगा कि एक बदलाव आया समाज में, सोसल चेंज आया, तो अब हम लोगों ने तालीमी मरकज और तोला सेवक के माधियम से, जिन वर्गों में विद्याती नहीं आ रहे थे, विद्याले नहीं जा रहे थे, उन ही वर्ग के लोगों को नियुक्ति करके तोला सेवक और ता नहीं समाज के लोगों को ने तोला सेवक और तालीमी मरकज में नियुक्ति कि और अपने तोले में उन लोगों ने इसके लिए गंभेर परियास किये, वातावरन का निर्मान किया, और उसके बाद आज ये है कि सिर्फ एक परतिशत बच्चे और बच्चियां स्कूल से बा ये इतफाक है, ये संजोग है, आप गाउं में जाईए, आपको 18-20 गंटा, 24 गंटा लाइन मिल रहा है, एस ही चल रहा है, वाशिंग मसिन चल रहा है, नल का पानी मिल रहा है, और जो लोग गाउं छोड़कर चले गए थे शहर वो आज अफसोस कर रहे हैं, कि गाउं पत् पांच किलुमीटर अंदर का जो गाउं है, ट्रेंट से उतरा तो प्रेटफॉर पर रहता था, घर नहीं जाता था रहा है, आज ट्रेंट से उतरता है, अराम से घर जाता है, और वहां उसको बिजली मिल रही है, उसकी सड़के अच्छी हो गए, उनको नल का पानी मिल रहा है, आंकडे देखिए सर आप, अंतर देखिए, पहले हत्याएं होती थी, अपराधी गटनाएं गटती थी, अपराधी अराम से घुमता था, आज वो बदला है, आज अपराधी अपराध करके, चैंस नहीं है, वो पकड़ा जा रहा है, और सारा उद्वेदन हो जाता है, य यह सम्मानिय मुख्मंतरी स्री नितिश कुमार जी के कारण हो रहा है, मंजु वर्मगु टिकट के में दिया गया, मुझा फ़र पुरकान में उनका नाम आया था, देखिए, बहुत बड़ा एलिगेशन उन पर नहीं था, और उनका केस चल रहा है, कुछ माव, जो में जो जो उसका स्टोरी है, उसमें तो उनका इन्वाल्मेंट नहीं नजराया, लेकिन जो आम्स का और गोली पकड़ाने की बात थी, उसमें उनका यह हो गया था, तो इसको देखा गया कि वहां से ये केंडेट पहले भी जीत चुकी है, मंत्री रच चुकी है, तो इस तरह से कहीं से कुछ सजा मिली है, तो टिकट मिला उनको, अब पार्टी के वरिष्ट नेता है, कहा यह जा रहा है कि नितिश कुमार बिहार चुना में चारों तरह से घिर गए हैं, लोचपा को उतार दिया गया है बिपक्ष में, और लोचपा का जो पत्र था उसमें साफ साफ लि है, और नितिश कुमार और सुसिल मोधी हम लोग मिल करके और हमारे साथ जुड़ गए हैं, मुकेशानी और जितना रामा जी, तो टिहाई से ज़्यादा पहम होता है बिहार में, कुछ चिंता की बात नहीं, अच्छा, आखरी सवाल है यह, सेकंड लाश सवाल है, कि आपको लगता है कि नितिश कुमार दुबारा मुक मंतरी बनेंगे, जिस तरीके सो घीरे हुए हैं, कुछ नहीं है, जनता नितिश कुमार को जानती है, इनके सासन को जानती है, सांती है, आराम से लोग चैन से रह रहा है, यह नितिश कुमार किसी से घरने वाले नहीं है, सब को घ सरकार ने इतना दुसरे देश के लोगों नहीं किया और बिहार में जितनी शुधाएं मिली जो प्रवाशी आये हर तरह से उनको जो कुरिंटान किया गया और उनके लिए बेवस्ताइं की गई ये इतिहास बन गया और सभी परभावित हैं उन्होंने आफ्टर कुरिंटान ज तो इस तरह से जो काम हुआ है उससे तो बहुत प्रवावित हैं प्रवाशी मजदूर तो नितिश कुमार की जयजे कर रहे हैं लेकिन मजदूरों को रोक नहीं पाए सरू परे मजदूर चले गए वापस देश है देश के अंदर बहुत जगा सुवधाएं हमारा राज जो को भी कहीं आने जाने का है हम लोग भी इस पर्यास में हैं कि हम अपने राजी को इस लाइक बनाएं कि दूसरे राजी के लोग भी हमारे के हाँ हैं तो इसमें थोगा समय लेगा कितने साल पंदरे साल तो आप सासन में रह लिए नहीं ठीक है ले जख़ड़न इतना हमारा बहुत जादा है और हम अन्य राजी के मुकाबले में काफी मतलब हम लोग गरीब राज माने जाते हैं पिछेरे राज माने जाते हैं हमको यहां से निकल करके लोगों के मुकाबले में ख़ड़ा होना है इसमें वक्त लगएगा सृम में कुछ नाम लोगा उस पर में बहुत सारे राहतें दी बहुत तरह का शहजोग दिया और बिहार उनकी ताकत पर आगे बढ़ रहा है राहुल गांधी तो इनके बारे में कुछ न बोलना ही अच्छा है प्रयास कर रहे हैं लेकिन सफलता इनको नहीं मिल दई है नितिश कुमार बहतर मुख्यमंतरी विक आज आज वो जहनाबाद सद्भाव के लिए जाना जाता है तनाव खतम है नरसंगार का दौर खतम हो गया क्या बात करते हैं चिराग पासवान निकल रहे हैं स्टेप बाई स्टेप लेकिन इनको बहुत वक्त लएगा थोड़ा कन्फ्यूज है यह डिस्जियन लेने में इसे गरबड़ी हो रही है और कृष्ण नंदन वर्मा एवरेज हैं चल रहे हैं हम लोग नेता के नितित्वी में चल रहे हैं जो उनका यह जनाय हैं उनको धार्ती पर लाने का हम लोग परियास कर रहे हैं तो बहुत-बहुत सुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए धन्यवाद